आपने कभी भी Flipkart से ऑनलाइन ATM card का इस्तेमाल करके ऑनलाइन परचेस सामान को बाय किया आपने और आपका ATM card क्या है, परमानेंट उसमें सेव्ड हो गया है। कैसे देखिए, यहाँ पे जैसे आप Flipkart पे जाते हैं और बाय now पे क्लिक करते हैं। बाय now पे क्लिक करने के बाद यहाँ से स्किप पे जाते हैं और स्किप पे जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हम कंटिन्यू कर देते हैं। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स आपका जो ATM card, जो भी आपने जिस ATM card से पहले सामान खरीदा था वो ATM card यहाँ पे आपको शो करेगा। तो देखिए मैंने पहले इस ATM card से सामान बाय किया था और यहाँ पे दूसरा State Bank of India debit card credit card. इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए यूपीआई भी सिलेक्ट किया हुआ है। तो इस तरह से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि जो ATM card आपने सिलेक्ट किया था वो यहाँ पे सेव्ड हो चुका है, अगर इस ATM card को यहाँ से आप रिमूव करना चाहते हैं या डिलीट करना चाहते हैं या हटाना चाहते हैं तो आप इजीली से हटा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं हूं कन्हैया और आप देख रहे हैं technical footage. तो आज के वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप अपने ATM card को Flipkart से रिमूव कर सकते हैं जो सेव्ड हो चुका है, जो पहले आपने कभी सामान खरीदा था। तो चलिए फ्रेंड्स इसके लिए मैं यहाँ से बैक हो जाता हूँ। तो फ्रेंड्स आपको Flipkart के होम पेज पे आ जा आ जाना है। तो देखिए मैं Flipkart के होम पेज पे आ गया हूँ। होम पेज पे आने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अकाउंट सेक्शन का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको इस अकाउंट सेक्शन वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। अकाउंट सेक्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेव्ड कार्ड्स एंड वॉलेट। आपको सेव्ड कार्ड्स एंड वॉलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपने जितने भी कार्ड यहाँ पे सेव किए होंगे वो कार्ड यहाँ पे सेव आपको पूरा दिखेगा। और आपको जिस भी कार्ड को आप डिलीट करना चाहते हैं, जैसे मेरा यहाँ पे दो दो कार्ड सिलेक्ट है, तो चलिए एक कार्ड को मैं आपको यहाँ से डिलीट करके दिखाता हूँ। तो जिस भी कार्ड को आप डिलीट करना चाहते हैं उस कार्ड को एक बार यहाँ से टच कीजिए। टच करने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया डिलीट कार्ड का। तो आप देख सकते हैं ये डिलीट कार्ड का ऑप्शन है और इस डिलीट कार्ड वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करूँगा ये कार्ड यहाँ से मेरा परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए मैं इसे यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और इसके बाद फिर मैं इसे ऑनलाइन पे जाके देखूँगा कि ये कार्ड शो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इसे यहाँ से मैं यहाँ से देखिए दोबारा से ये कंफर्म मिल रहा है, पूछ रहा है कि आर you sure sure क्या आप मतलब श्योर हैं कि इसे डिलीट करना चाहते हैं, तो मैं इसे कन्फर्म पे क्लिक कर देता हूँ। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये कार्ड देखिए यहाँ पे कार्ड डिलीट सक्सेसफुली। इस तरह से आप कार्ड को परमानेंटली यहाँ पे हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। अब देखिए एक ही कार्ड बचा हुआ है। तो चलिए अब मैं दोबारा से आपको ऑनलाइन में चल के दिखाता हूँ कोई भी सामान को बाय करके कब वो कार्ड शो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे जो है एक ही कार्ड शो हो रहा है, अभी दो कार्ड था। तो इस तरह से आप अपने ATM card, debit card, credit card या यूपीआई किसी को भी आप रिमूव कर सकते हैं बहुत इजी तरीके से। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको यह वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरह आने वाली यूजफुल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।